सर्वांग समता के अनुप्रयोग Application of Congruency समान साइज और समान आकरिती वाली दो आकरितिया सर्वांग सम होती हैं दो त्रिभुजों को सर्वांग सम कह पाने की कुछ शर्ते हैं जैसे भुजा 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 भराबर हो कोण भुजा कोण भराबर हो इत्यादी हम यहां सर्वांग सम आकरितियों की सर्वांग समता वा उनके शेत्र फल में संबंद को देखेंगे प्यारे बच्चो इस अध्याय में हम सर्वांग सम्ता के बारे में बात कर रहे हैं और वो भी त्रिभुजों के सर्वांग सम्ता के बारे में आपने उन सभी शर्तों और परिसितियों को देखा है जहां पर दो त्रिभुज सर्वांग सम्ता हो सकते हैं अब एक नया सवाल हमारे सामने आता है क्या सरवांग सम् त्रिभुजों के शेतरफल में भी कुछ संबन्ध होते हैं तो यहां हम इन्ही के बारे में बात करेंगे कि अगर दो त्रिभुज सरवांग सम् हैं तो उनके शेतरफल का इस पर क्या असर पड़ता है आपके सामने दो एक्जांपल लिहां पर देख रहे हैं दो daharan अब यहां पर देख रहे हैं दो तृबुझ यहां पर हैं तृबुझ ABC और तरूभुझ PQR और आप देख रहे हैं कि यह हमने इसको समकोर बनाया हुआ है और यह भी समकोर है इसके विकंड वाली भुजा पांच इकाईयों के बराबर है और इसका जो आधार है वो तीन इकाईयों के बराबर है वैसी दूसरे त्रिबुच की विकंड की भुजा पांच इकाईयों के बराबर है और आधार तीन इकाईयों के बराबर है आपकी पुस्तक में जो माप दी हुई है वो सेंटी मीटर में है और हैं हमने थोड़ा उसको बड़ा करके बनाया था कि आपको साफ साफ दिखाए पड़े तो माप इनकी बराबर हैं 5 इकाई यह तीन इकाई यह तीन इकाई है और यहां त्रिबुज PQR में कोड क्यों समकोड है तो एक तो हम कह सकते हैं कि समकोड दोनों त्रिबुजों में समान है और समकोड के सामने की भुजाएं भी समान है जिसे आप विकंड कह रहे हैं तो दूसरी चीज हम देख रहे हैं कि विकंड भी इनके समान है और उनके अलावा एक और भुजा त्रिबुज की BC और QR दोनों बराबर हैं जो तीनती निकाईया हैं तो आप देख रहे हैं कि राइट एंगल, हैपोटेनियस और साइड यह जो सरवांग समता की सित्थी है वो यहां लागू होती है और इसके आधार पर कह सकते हैं कि त्रिबुज ABC और PQR दोनों सरवांग सम हैं तो पहली बात जो हमको लिखनी चाहिए हैं त्रिबुज ABC सरवांग सम हैं त्रिबुज PQR के अब हम इनके शित्रफल के बारे में बात करेंगे आप देख रहे हैं समकोन त्रिबुज में विखन आपको मालूम है और आधार मालूम है यहां भी और यहां पर भी तो यह जो बची भुजा है यह से हम कैसे निकालेंगे आफको पता है कि पैथा गुरस प्रमे के या भुजाण मात कर दें तो हमको बचको आपको अब में दूसरी भूजा कि लंबाई का वर्ग घटा दे और इसका वर्गमूल ले ले तो हमें मिलेगा A B का माप इसका भू करेंगे तो आपको मिलेगा पाश का वर्ग 25 और तीन का वर्ग 9 और ये बराबर हो जाएगा 16 वर्गमूल और्वर्गमु सोला को मान होता है So in our और अब यह उल्जा का ले आप्झा between A, B की मान undertaking St na sorte आपको करें एक बड़ ढ़नी तो बीस की स्किति कांद प्रड़ इसकी A B है जिसका माना भी आपने निकाला है तो हम त्रिभूज A B C का शेत्रफल आपको पता है त्रिभूज का शेत्रफल बराबर होता है एक बटे दो गुणित आधार गुणित उचाई आधार यहां पर आपका जो दिया हुआ है इस चित्र के लिए आप देखिए यह B C है और उचाई जो है A B है तो आप इसको लिखेंगे एक बटे दो गुणित B C गुणित A B B C के माप हमारे पास है तीन इकाई है और A B के माप दी हुई है अभी हमने प्राद किया चार इकाई है तो यहने मानों को हम यहां पर रखें तो हमें मिलेगा एक बटे दो गुणित B C 20 E के मान है 3 E काई हैं तो हम यहां 3 लिखेंगे और गुणित A B जो अभी आपने प्राप्त किया 4 E काई है यहां 4 लिखें तो आपको इसको हल करने पर मिलेगा 2 से आप 4 वो कटाएंगे तो आपको मिलेगा 2 E कम 2 2 दूनी 4 2 गुणित 3 बराबर 6 तो यह आपको मिला 6 वर्ग इकाई यहां और ठीक इसी तरह से आप त्रिभुज PQR का भी शेत्रफल निकालेंगे त्रिभुज PQR का शेत्रफल त्रिभुज PQR की माफ ABC के माफ के अधार के अनसारी हैं और आप जिस तरह से इसका शेत्रफल निकालेंगे और आपको इनका भी शेत्रफल मिलेगा 6 वर्ग काई यहां आप भी हाँ देख रहे हैं कि जो दो सरवांग सम त्रिभुज आपके पास थे त्रिभुज ABC और त्रिभुज PQR उनके शेत्रफल भी एक बराबर आ रहे है त्रिपुज एबी से के शेत्रफल शेवर की काई है और त्रिपुज पी क्यू आर का शेत्रफल भी शेवर की काई है तो एक परणाम पे हम पहुचते हैं यदि दो त्रिपुज सरवांग सम है तो उनके शेत्रफल भी एक दूसरे क बराबर होते हैं अब हमें देखना है क्या ऐसे त्रिभुज जिनके शेत्रफल समान है वह सर्वांगसम हो सकते हैं तो आईए हम इसको भी एक बर करके देखते हैं अब हम इसे मिटाते नहीं है एक दूसरे उदारेंट को हम कागस पर देखते हैं आप देख रहे हैं कि आपके पास दो त्रिभुज है एस यूवी और एक्स वाइजएड इस त्रिभुज में जो त्रिभुज के उचाई है वह छे इक आई है और त्रिभुज का आधार जाएगा एक बटे दो गुणा छे गुणा पांच और इसको हल करेंगे आप तो आपको शेत्रफल मिलेगा पंद्रा वर्ग इकाईया एक दूसरी आकरिति आपके सामने है यहां पर त्रिभुज एक स्वाई जेड है आप देख रहे हैं दोनों त्रिभुज अलग अलग द अब यहां पर देख रहे हैं पूरा इसका अधार छे गाई है और इसकी उचाई पांच इक बराबर है इस त्रिभुज से अलग दिखाए पर रहा है इसका शेत्रफल हम निकालेंगे तो हमको मिलेगा एक बटे दो आधार गुडित उचाई हम यहां पर लिखे एक बटे द अधार जो छे है और उचाई पांच है इसको भी आप हल करेंगे तो आपको मिलेगा शेत्रफल बराबर पंद्रा वर्गी काईया आप देख रहे हैं कि इन दोनों त्रिबुजों का शेत्रफल एक जैसा है इसका शेत्रफल पंद्रा वर्गी काईया है और इसका शेत्रफल भी पंद्रा वर्गी काईया है लेकिन दोनों त्रिबुज सर्वांग सम नहीं है यहां हमने देखा था कि दोनों त्रभुज सर्वांग सम थे तो उनका शेत्रफल एक जैसा आ रहा था यहां पर हमने एक जैसे शेत्रफल वाले दो त्रभुजों को देखा तो पाया वो शेत्रफल तो बराबर है लेकिन त्रभुज सर्वांग सम नहीं है तो हम इस महत्वपूर्ण निश्कास पर पहुंचते हैं कि यदि दो आकरितिया सर्वांग सम हैं दो त्रभूज यदि सर्वांग सम हैं तो उनके शेत्रफल समान होंगे लेकिन यदि दो त्रभूज जिनके शेत्रफल समान है वो जरूरी नहीं है कि सर्वांगसम भी हो तो एक बहुत महत्पून परणाम में इसे आप ध्यान रखेंगे फिर से एक बार इसको रिपिट करता हूं यह दी दो त्रिभुज सर्वांगसम है तो उनके शेत्रफल बराबर होंगे लेकिन यह दी दो त्रिभुजों का त्रिभुज लेकर देखिए और देखिए क्या उनमें सर्वांगसमता है या नहीं है बच्चो अब हम एक ही आधार वह समानतर रिखाओं के एक ही जोड़े की बीच जो आकृतियां बन रही हैं उसके बारे में कुछ बात करेंगे आप देख रहे हैं यहां पर कुछ आकृ आकृतियों में आप बारी बारी जिस अगर ध्यान से देखें तो आप को यह दिखाए पड़ेगा यहां पर दो त्रिभुज बने हुए हैं तो यह जो आकृतिया आप देख रहे हैं दो त्रिभुजों की उनके लिए आप कह सकते हैं दोनों त्रिभुज एक ही आधार और की उचाई पर बनी हुई है इस चित्र में आप देखेंगे एक तो समरांतर चत्रभुज आपको दिखाए पड़ रहा है इन दोनों आकृतियों के आधार भी एक ही हैं जिसे आप जी एच की रूप में देख रहे हैं और इनकी उचाईयां भी एक जैसी रखी गई हैं तीस एक जैसी है और उचाईयां एक जैसी है और उचाईया एक जैसी है तो क्या हम देख सकते हैं कि आपने ए और डिशिरसों को देखा है और इनको हम मिला दें एक कटी हुए रेखा से हम इसको मिला रहे हैं आप देखिए यह एक रेखा बन गई यहां पर भी हम वही काम करें इनको भी हम मिलाएं और ऐसा ही हम तीसरे वाले चित्र में करें तो जैसा कि हमने आपको पहले बताया था कि दोनों आकरितियों की उचाई एक जैसी है यहां भी यहां भी और यहां भी तो इसका मतलब है कि ये जो रेखा उपर आपको दिखाए पड़ रही है ये इस चित्र में NQ रेखा यहां पर FI रेखा और यहां पर AD रेखा ये सभी के सभी इनके सद्र समाणनतर रिखाउं जैसी इस तिया बना रही है तो अब जितनी आकरितिया हैं आप देख करें हैं उन में एक और खूबी जुड़ जाती है कि वो दोनों समानतर रिखाओं के एक जोड़े के बीच स्थित है तो इन में दो विश्यस्ता हैं आप देखेंगे कि जितने भी चित्रों के यहां पर जोड़े बिने हुए हैं उन सभी का आधार एक समान है और दोनों चित्र समानांतर रिखाओं के एक ही जोड़े के बीच इस्तित है आप देख रहे हैं यहां पर भी आधार GH है और एक ही जोड़े समानांतर रिखाओं के एक ही जोड़े के बीच दोनों आकरितियां बनी है और ठीक इसी तरह से यहां पर भी इन दोनों आकरितियों का आधार एक जैसा है ship और सम्वनानतर रिखाओं के एक ही जोड़े NQ और OP की भी रिचल यह आकरितिय है अब इस आधार पर हमारे सामने एक नई परिश्दिती पैदा होती है क्या ऐसी आकृतियां जिनके आधार एकी जैसे हैं और जो समनांतर रिखाओं के एकी जोड़े के बीच निर्मित है उनके शेत्रफलों के बीच कोई संबन्ध होता है तो ये हम देखने जाएंगे अभी देखे नेक्स्ट जो आप वीडियो देखेंगे उसमें ये चीज़ा आपके सामने आएगी बच्चो अब हम एकी आधार और समनांतर रिखाओं के एकी जोड़े के बीच बने वे दो समनांतर चतरभुजों के शेत्रफल के बारे में बात करेंगे हम देखेंगे कि इनके शेत्रफलों के बीच क्या सम्बन्द है आपके सामने ये जो आकरिती बनी हुई है उसमें आप ध्यान से देखें तो आपको पता चलेगा कि दो समनांतर चतरभुज यहां पर है समनांतर चतरभुज एस आर बी आप इस तरह से देख रहे हैं हाँ पर जो थोड़ा ज़्यादा चुका हुआ है बाई और दूतरा समनांतर चतरभुज है पी एस आर क्यों यह आपको नदर आ रहा होगा तो यह दो समनांतर चतरभुज है और अब हमको इनके छेत्रफल के बारे में देखना है कि इनके छेत्रफल के बीच क्या सम्मंद है अब देखिए दोनों चतरभुजों के आधार एक जैसे हैं A.S.R. और रेखा A.Q. और A.S.R. जो समनांतर रेखा हैं उन्ही के बीच में इनका निर्माड हुआ है अगर आप पहले समनांतर चतरभुज को ध्यान से देखें तो आप पाएंगे कि इस समनांतर चतरभुज को यह हिस्सा जो P.S.R.B. है वो दूसरे वाले समनांतर चतरभुज के साथ common है आप देख सकते हैं समनांतर चतरभुज P.S.R.Q. में भी यह हिस्सा शामिल है यह जो त्रिभुज आप देख रहे हैं वो इस समनांतर चतरभुज को हिस्सा है और यह त्रिभुज आप देख रहे हैं वो इस पहले वारे समनांतर चतरभुज को हिस्सा है यदि हम इन दोनों त्रिभूजों के शित्रफल को पहचान पाएं कि इन में क्या संबंद है तो हम देख सकेंगे कि दोनों समानांतर शित्रफूजों के शित्रफल का संबंद क्या है तो ज़र आप ध्यान से देखिए जो कि ये समानांतर शित्रफूज है एस आर बी इसलिए यह जो रिखाए हैं जिसे मैं इस तरह से चिन्हांकित कर रहा हूं यह समनांतर रिखाए हैं और यहां जो कोण बन रहा है यह दोनों संगती कोण होंगे और आप जानते हैं कि समनांतर रिखाओं को यह दि कोई तीरक रिखा काट रही हो तो संगती कोण आपसे बराबर होते हैं तो इस आधार पिया मिन कोणों को बराबर कर सकते हैं और फिर दूसरा तरीका होगा एक और जब इस कोण के बारे में हम सोचें तो यह जो दोनों कोण है वो इस समनांतर रिखा को जो पी स आर क्यू समनांतर चत्रभूज मांलं देखेंगे इन दोनों समनांतर रिखाओं को एक यू तेरिक रिखा काट रही है तो आपके बार यह जो कौणं ह हो संगती कौण बनते हैं और सवनांतर देखा हो कि संदर में हम कह सकते हैं कि संगती कोण बराबर है तो इस तरह से आपने देखा कि ये दोनों कोण ये कोण इसके बराबर है और ये वाला कोण इसके बराबर है अब एक और चीज़ आप देखेंगे कि ये भुजा AS और BR ये दोनों भुजा है समरानता चत्रभुज का हिस्सा है आपने सामने एक भुजा है इसलिए बरावर भी है तो आप ये कह सकते हैं ASP और त्रभुज BRQ ये दोनों त्रभुज सर्वांग सम्थ है तो आप त्रभुज ये सर्वांग सम्थ है तो आप उसमे ये इस वाले शेत्रफल को जोड़ दें तो हमको दोनों चत्रभुजों का शेत्रफल मिल जाता है जो बरावर है तो इस पूरी प्रक्रिया को इस चत्र से समझने के बाद हम करमशा लिखना शुरू करेंगे अब आईए देखिए हमारे पास दो समनांतर चत्रफुज है इनका नाम लिखे है एस आर बी समनांतर चत्रफुज समनांतर चत्रफुज एस आर बी एस आर बी और दूसरे सावन अंदर चत्रभुज PSRQ में PSRQ में हम देखेंगे कि PSRB PSRB जो कि एक चत्रभुज है PSRB कॉमन है या उभैनिस्ट है अब हम इन त्रभुजों के बारे में बात करें त्रभुज A.S.P त्रभुज A.S.P और त्रभुज B.R.Q में कौण A और कौण B आपसे बराबर है क्यों क्योंकि समनांतर रेखा A.S. और B.R. A.S. समनांतर है B.R. के और तीरेक रेखा A.Q. उन्हें काटती है A.Q. उन्हें काटती है इसलिए कौण A जिसे आप P.A.S. कह सकते हैं कौण P.A.S. बराबर कौण B पर बना हुआ ये कौण जिसे आप Q.B.R. कह सकते हैं कौण Q.B.R. बराबर है और ये संगती कौण है ठीक इसी तरह से P.A.S. और Q.R. समनांतर है P.A.S. समनांतर Q.R. और तीरेक रेखा फिर से A.Q. A.Q. Q. उन्हें काड़ती है इसलिए आप कह सकते हैं इन दोनों कौणों के बारे में कौण A.P.S. कौण A.P.S. बराबर कौण Q. B.Q.R. कौण B.Q.R. और एक भुजा A.S. और B.R. भी आप बराबर का सकते हैं A.S. बराबर B.R. ये समनांतर चत्रभुज A.S. आर B. के आमने सामने के भुजाएं हैं जो बराबर और समनांतर होती हैं तो एक गुण आपको यह मिला दूसरा गुण आपको यह मिला और तीसरा गुण यह मिला जो बताता है कि इस त्रभुज की एक भुजा और दो कौण इस त्रभुज की एक भुजा और दो कौण के बराबर हैं तो कौण कौण भुजा सर्वांग समत्ह के आधार पर आप बता सकते हैं कि तर्भुज APS सर्वांग समय तर्भुज BRQ के और अभी अपने प्रमे पढ़ा है कि यह दो तर्भुज सर्वांग समय तो उनके शेत्रफल भी सावान होते हैं तो हम लिख सकते हैं छेत्र फल तरिभुज एपी एस का बरावर होगा छेत्र फल तरिभुज बी आर क्यूं के अब यादि हम दोनों में एक ज्यास है छेत्र फल जोड़ें जो इस हिस्से का दिखाए पाल रहा है आपको इसमें भी हम इसको जोड रहे हैं और इसमें भी इसको जोड रहे हैं तो हम जोड़ें शेत्रफल समलम चत्रभुज पी एस आरबी पी एस आरबी और यहां भी हम जोड रहे हैं शेत्रफल समलम चत्रभुज पी एस आरबी देखे क्या होगा तरिपुड ए-PS ये वाली आकरिती तरिफुड की और चत्रबुज पी-े-स-ार-प ये जू आप देख रहे है इन दोनों की मिलाएँगे तो आपको ये पूरा समनानतार चत्रफुड मिलेगा जिसे हाफ लिखेंगे 77 चत्रबुज शेत्रफल लिखें पहले 77 चत्रबुज ASRB का ASRB का बराबर होगा यहां देखिए आप BRQ BRQ ये त्रबुज का शेत्रफल और PSRB इन दोनों के दिए आप मिलाएंगे तो आपको ये 77 चत्रबुज दिखाए पड़ेगा जिसे आप लिखेंगे PSRQ तो आप लिखेंगे शेत्रफल शेत्रफल चत्रबुज PSRB PSRB ये कैसा परिणाम है जो बहुत महत्वपूर्ण है और ये बताता है कि जो दो समनंतर चत्रबुज हमने लिए थे उनमें से दोनों समनंतर चत्रबुज एक ही आधार PSR पर निर्बित है और इनकी दोनों भुजाएं जो आपने सामने के वो समनंतर रिखाओं कि एक ही जोड़े पर निर्बित है तो ये प्रणाम हमें मिला कि ये दि समनंतर चत्रबुज वायाद भी हो सकते हैं एक ही आधार और समानतर रेखाओं के एक ही जोड़े की बीच एदी बनते हैं तो उनका शेत्रफल समान होता है तो ये एक बहुत ही महत्वण परिणाम है और इससे हम आगे बहुत सारे प्रमेवों को सिद्ध करने में मदद ले सकेंगे तो ये आपका एक इंपर्टेंट महत पूर्ण थिवरं था इसे आप एक बार फिर से पढ़गे समझ सकते हैं बच्चो प्रमे 10.5 में एक ही आधार और एक ही समानतर रेखाओं के बीच बने दो समानतर चतुरबुच का शेत्रफल समान होता है